देखिए पूरी दुनिया में भारत को इसकी प्रजातंतर के लिए जाना जाता है कहते हैं कि भारत की प्रजातंतर सबसे ज़्यादा मजबूत है, पुरानी है और निस्पक्ष है प्रजातंतर का मूल आधार प्रश्न पूछना होता है अगर चुना हुआ सांसद सदन में खड़े होकर प्रश्ण नहीं पूछेगा तो फिर करेगा क्या आज ये देश का दुरभाग्य है और देश के इतिहास में शायद पहली बार हुआ है कि सौ डेड़ सव सांसदों को एक साथ प्रश्ण पूछने के कारण निलंबित कर दिया गया और उनका प्रश्ण क्या था प्रश्ण ये था कि सदन की सुरक्षा में जो चूप हुआ है और एक चीज़ ध्यान में रखिये कि भारती जनता पार्टी की सरकार पहले थी तो पहली भी एक बार सदन में हमला हुआ था आज फिर जब भारती जनता पार्टी की सरकार है फिर से सदन में हमला हुआ है और सबसे महत्वपूर्ण बात उन लोगों को जिनों ने सदन पे हमला किया या इंट्रूड की एक घुसे उनको लेकर कौन आया भारती जनता पार्टी के एक सांसद अपनी गाड़ी में बैठा कर उनको लेकर आये तो इतनी भारी चूक हुई है इतनी भारी चूक होने के बा मुझगारी है महंगाई है रस्टा चार है चारों तरफ बढ़ा हुआ है अब सारे विपक्षियों को विपक्षी दलों को और हर उस व्यक्ति को जो इस देश से प्यार करता इकठे होना है इकठे होकर नरेंद्र मोदी जी की सरकार को हटाना है भाजपा की सरकार को हटाना ह यही एक मातर मकसद